Hello friends and welcome to My Legal Code. I am Ashu Arlawania and you are watching the legal series of My Legal Code. हमारी legal series में आज का जो question है, that is points for girls before getting married with an NRI. मतलब जो लड़किया NRI व्यक्ति से शादी करने के बारे में सोच रही हैं या करने जा रही हैं, उनको किन-किन बातों के बारे में ध्यान रखना चाहिए, इसी के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आप हमें follow कर सकते हैं Instagram, Facebook, Twitter और Telegram पर, बस सर्च कीजिए My Legal Code च Getting Married to an NRI, मतलब जो महिला हैं या लड़कियां किसी NRI से शादी करना चाहती हैं, या करने जा रही हैं, ऐसा भारती है, जो भारत में नहीं रहता है, और दूसरे देश में रहकर के काम वगरा करता है, ऐसे इंसान से शादी करने जा रही हैं, तो उनको किन-किन बातों का ध् रखना चाहिए, अपनी सेफटी के लिए, for the sake of her safety, इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे, लेकिन key points मैंने दे रखे हैं, first point is, never hurry up to get married with an NRI, मतलब कभी भी NRI के मामले में जल्द बाजी ना करें, बहुत से लोग स्पार्क में आ जाते हैं, कि NRI है, बाहर घूमने को मिलेगा, यह हो, लेकिन, always remember that life is the most important thing, आपके जीवन से कर कोई खिलवार हो गया, तो सारा enjoyment जो आपने dreams देख रखे हैं, वो भी खतम हो जाएंगे, तो better है, सबसे पहले आप अपनी safety देखें, और कभी भी जल्द बाजी ना करें, इसके अलाबा, next point मैंने दे रखा है, contact his employer to inquire about him, his job description working place, his family details, etc, because employer can assist you to know more about him, आप direct उसकी company से contact कीजिये, जिस company में वो काम करता है, उससे उसकी job की details मागिए आप, और इसके अलाबा, उसके working place के बारे में आपको पता चलेगा, कि वो कहां काम करता है, his family details, परिवार की पूरी details वहाँ पर होंगी, क्योंकि verification और induction training में सारी चीज description, सब कुछ आपको company की तरफ से मिल सकता है, और उसके बारे में जानने के लिए company आपको बहुत help करती है, next point, other information can be inquired from his relatives living in India, बाहर गया है, लेकिन जीवन तो इंडिया का यह, है तो भारती है, यहाँ पर काफी सारे उसके relatives सौंगे, उनके बारे में पता करके, आप उनसे बात कीजिए, और वहां से informations को collect कीजिए, next information, all the collected information can be cross-checked through authorized agencies, उसके बारे में आपने अपनी समझदारी से जितनी भी informations हर जगह से collect की है, उनको government agencies, सरकारी एजेंसियों के थूँ cross-check कराईए, next, inquire about groom completely, मतलब जिस लड़के से शादी करने की बात चल रही है, उसके बारे मे जो भी doubt आए, कहीं पर भी हिच्च चाने की जरूवत नहीं है, life का matter है, तो आप उसके बारे में जितनी inquiry कर सकते हैं, अपने level से करिए, next, nowadays company website provides every information, companies की जो website होती है, वो आपको पूरी-पूरी information provide कर देती है, बड़ी company है बाहर गया है, obviously website must include all the information, basic information at least, it should contain, okay, apart from this next point, the same point I have repeated I am sorry for that, so switch over to the next topic, that point is, at present, so many private institutions of Delhi and Punjab are working to resolve NRI marriage disputes only to help victims, आज की डेट में अगर आप जानना चाहेंगे तो डिली और पंजाब में बहुत सारे private institutions, मतलब व्यक्तिकत संस्थाएं हैं, जो NRI की शादियों से लेकर के जो disputes विबात चल रहे हैं, और उनसे जो पीडित हैं, उनके इक भी ले सकते हैं, होने को अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आ जाती है किसी के साथ तो आप उसे गाइड भी कर सकते हैं, डू गेट मैरेस रजिस्टर्ड फर स्योर, शादी होते ही सबसे पहले उसे रजिस्टरार आफिस में रजिस्टर्ड कर आएं, ठीक है, ये बहुत इसके अलाबा, yet unfortunately anyone faces the issue, meet other NRI families in your contact and don't hide this issue within you, देखिए, कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है, उसको एक तो प्रेश्टीज का इतना बड़ा टॉपिक मत बनाईए, कि जिससे कि आप जिस प्रेश्टीज को बचाने में लगे हुए हैं, वो एक्सपोज हो जाए, गलत तरीके से तो better है कि दुरभागे से अगर ऐसा किसी के साथ हो भी गया है, तो हिचके चाहिए मत, और भी NRI families होंगी, आप उनसे contact कीजिए, वो आपको जो भी information देंगे, जो भी guide करेंगे, वो आपके काफी मदद दे सकते हैं, मदद कर सकते हैं, and the last point is, disclose problem as soon as possible, it helps during investigation, problem जैसे ही आपको address होती है, आपको पता चलता है, फटा-फट उसे disclose कीजिए, दबा के मत रखिए, छुपाइए, क्योंकि आप उस problem को जितना जल्दी disclose करेंगे, आगे investigation में, वो उतना ही help करेगी, और हो सकता है, आपके जो dispute है, और जो भी problem है, वो time के according जल्दी resolve हो जाए, तो यही सारी बात जानकारिया में देता रहता हूं, इन पर topics बनाता रहता हूं, और I hope आपको अच्छा लगता होगा, आपको अच्छा लगता है, आप इसे like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, channel को subscribe कीजिए, my legal code, thanks for watching, thanks for following, best of luck, bye bye